Hello everyone and once again welcome to Umar Tazkeer YouTube channel, myself Umar Tazkeer. Guys, Facebook ad series के आज के इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग कुछ डिफरेंट जो है वो डिस्कस करने वाले हैं। गाइस, सबसे पहले शुरू करते हैं कि अगर हमारी कुछ इस टाइप की रिक्वायरमेंट है कि हमारा एक बिजनेस है या हमारे क्लाइंट का एक बिजनेस है, उनके लिए हम ऐड रन कर रहे हैं एक स्पेसिफिक लोकेशन के अंडर, मान लेते हैं किसी सिटी लेवल की अगर हम बात करें तो मान के चलते हैं कि दिल्ली में हम उनका जो ऐड है वो रन कर रहे हैं और जो उनकी टारगेट ऑडियंस है वो इस तरीके की है कि उनकी टारगेट ऑडियंस को स्पोर्ट्स में इंटरेस्ट है। तो गाइस, क्या हम ऐसा कर सकते हैं? सबसे पहला क्वेश्चन, क्या हम ऐसा कर सकते हैं कि पूरे दिल्ली में जो लोग भी स्पोर्ट्स में इंटरेस्ट रखते हैं उनको हमारा ऐड दिखे ही दिखे? कहने का मतलब कि हम पूरे एरिया को डोमिनेट करना चाहते हैं स्पोर्ट्स निश में, यानी कि स्पोर्ट्स में इंटरेस्ट रखने वाले लोग उस एरिया में जितने भी लोग हैं सबको हम अपना ऐड जो है वो दिखाना चाहते हैं। तो पहला क्वेश्चन तो ये है कि क्या ये पॉसिबल है, अगर पॉसिबल है तो किस तरीके से पॉसिबल है और एग्जीक्यूशन के लेवल पर क्या चैलेंजेस आते हैं। अगर हम इस चीज को एग्जीक्यूट करना चाहें या प्रैक्टिकली इस चीज को इंप्लीमेंट करना चाहें Facebook Ads के सिस्टम के थ्रू, तो क्या ये पॉसिबल है और पॉसिबल है तो क्या सही तरीके हैं और क्या चैलेंजेस आएंगे, इन सारी चीजों को हम लोग डिस्कस करेंगे। जो प्राइमरी मुद्दा है इस पर्टिकुलर वीडियो का वो यही है कि एक स्पेसिफिक निश या एक स्पेसिफिक कैटेगरी में क्या हम डोमिनेट कर सकते हैं, क्या हमारे एड्स उस कैटेगरी में जितने भी लोग हैं उन सभी लोगों को हम दिखा सकते हैं। उसके बाद बात आएगी कि उस पर्टिकुलर कैटेगरी के डोमिनेट करने की बात सिटी लेवल पर है या स्टेट लेवल पर है या एक लोकेशन के लेवल पर है या पूरी कंट्री इंडिया के लेवल पर है। तो गाइस, अगर मैं बात करूं इंडिया लेवल की, जैसे मैं ये मान के चलता हूं कि मेरे को स्पोर्ट्स कैटेगरी में इंटरेस्ट रखने वाले सभी लोगों को ऐड दिखाना है, ये मैं मान के चलता हूं एज एन एडवर्टाइजर कि मेरे को सभी लोगों को ऐड दिखाना है ऑल ओवर इंडिया, पूरे इंडिया में जितने भी लोग हैं स्पोर्ट्स में इंटरेस्ट रखते हैं सभी को मेरे को ऐड दिखाना है। तो क्या चैलेंजेस आएंगे गाइस? ये काम उतना आसान नहीं है, ये मुश्किल है, एग्जीक्यूशन के लेवल पर भी मुश्किल है और उससे ज्यादा इंपॉर्टेंट एक और चीज आ जाती है इस चीज में, वो होती है हमारी बजट। गाइस, जब कभी भी हम लोग डोमिनेशन की बात करते हैं, जब कभी भी हम लोग इस टाइप से ऐड दिखाने की कोशिश करते हैं कि नहीं नहीं मुझे तो अपने पूरे एरिया में जो लोग इस चीज में इंटरेस्ट रखते हैं उनको हमें ऐड दिखाना ही दिखाना है, इन सारी चीजों की हम बात करते हैं, तो गाइस वहां पर बजट एक इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है, बजट एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो पहली बात तो हमें यह समझ लेनी चाहिए कि इस वीडियो में जो भी हम डिस्कस करने वाले हैं वो बेसिकली एक हायर बजट स्ट्रैटेजी होगी, यानी कि जो भी पॉइंट्स हम लोग डिस्कस करेंगे वो तभी इंप्लीमेंट हो पाएंगे जब हमारे पास थोड़े से बजट को लेकर कॉन्स्ट्रेंट्स जो हैं वो ना हो, या हम बजट को लेकर लिमिटेड ना हो, हम थोड़े से फ्लेक्सिबल हो बजट को लेकर, और जितने बजट की हमारी जरूरत हो वो हम बजट वहां पर लगा सकें। मतलब अगर आप एक तरफ ये कह रहे हो कि मैं एक पर्टिकुलर एरिया के अंदर एक पर्टिकुलर निश को कंप्लीटली डोमिनेट करना चाहता हूं, दूसरी तरफ आप ये कह रहे हो कि मेरे पास लिमिटेड बजट भी है, तो ये दोनों चीजें एक साथ हो जाए ये पॉसिबल थोड़ा सा मुश्किल है। और गाइस, जब हम एरिया बढ़ाने की बात करते हैं, जैसे मैं एक एग्जांपल आपके सामने लेकर चल रहा हूं कि मैं उन लोगों को टारगेट करना चाहता हूं दिल्ली के अंदर जो लोग स्पोर्ट्स में इंटरेस्ट रखते हैं, तो यहां पर मुझे बजट चाहिए, ठीक है। वहीं पर मैं आपसे बात करता हूं कि मेरे को दिल्ली के एक स्पेसिफिक लोकेशन में 4 5 6 8 किलोमीटर के रेडियस में या 3 किलोमीटर के रेडियस में उन लोगों को टारगेट करना है जिनको स्पोर्ट्स में इंटरेस्ट है, तो वहां पर मुझे बजट थोड़ा सा कम चाहिए। वहीं पर मैं अगर इंडिया लेवल की बात करने लगूं तो आप खुद ही समझ सकते हो कि ऑल ओवर इंडिया में जो लोग स्पोर्ट्स में इंटरेस्ट रखते हैं उनका पोटेंशियल कितना ज्यादा होगा in terms of numbers also, ठीक है। तो ऐसे चीजें अगर हम करना चाहते हैं या पूरा क्लीन स्वीप ही कर देना चाहते हैं कि इस पर्टिकुलर इंटरेस्ट के लोगों को ऑल ओवर इंडिया मेरा आर्ट तो दिखना ही चाहिए, पॉसिबल है, कुछ हद तक पॉसिबल है। टेक्निकल इंप्लीमेंटेशन में भी चैलेंजेस आएंगे, बट ऐसा नहीं कि यहां पर आपको बजट की जरूरत नहीं पड़ेगी, आपको बहुत ही हैवी बजट की यहां पर जरूरत पड़ेगी। दसियों लाख रुपए पर डे की भी बजट की आपको जरूरत पड़ सकती है अगर आप कुछ इस टाइप की जो एक्सपेक्टेशन है वो रखते हैं। बट क्या ये पॉसिबल है? यस गाइज, ये पॉसिबल है, बट फिर से मैं कहूंगा ये बात 100% पॉसिबल नहीं है कि जितने भी लोग स्पोर्ट्स में इंटरेस्ट रखते हैं उन सभी लोगों को आप इंडिया लेवल पर या दिल्ली के लेवल पर, इंडिया लेवल पर मतलब कंट्री लेवल पर या स्टेट लेवल पर या सिटी लेवल पर या एक छोटे से रेडियस के लेवल पर, एरिया के लेवल पर आप टारगेट कर पाएं, ये उतना भी आसान नहीं है। चलिए बात करते हैं कि अगर हमें करना भी है, ठीक है, बड़े बजट की बात नहीं करते, एक नॉर्मल बजट की बात करते हैं, एक छोटे बिजनेस की बात करते हैं जो 2 4 5 किलोमीटर के रेडियस में ऑपरेट करता है। एग्जाम्पल के तौर पे कोई कोचिंग जो 4-5 किलोमीटर के रेडियस में ऑपरेट करती है, क्या उसके लिए हम ये चीज कर सकते हैं, एक क्लीन स्वीप मार सकते हैं? हम चाहें तो क्या उस जो एरिया है उसमें जो लोग को हम टारगेट करना चाहते हैं, जिस भी टाइप के इंटरेस्ट के लोगों को टारगेट करना चाहते हैं, क्या इस चीज को हम डोमिनेट कर सकते हैं? अगर कर सकते हैं तो किस तरीके से कर सकते हैं? इन सारी चीजों को इस पर्टिकुलर वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। तो गाइज यहां पर हमें मान के चलना पड़ेगा कि अगर हम कुछ लोगों को टारगेट करना चाहते हैं जिनका जो इंटरेस्ट है वो मान के चलते हैं कि उनका इंटरेस्ट जो है वो गवर्नमेंट जॉब्स में है। गवर्नमेंट जॉब्स में जो लोग इंटरेस्ट रखते हैं या फिर जो लोग जो हैं वो ग्रेजुएट हैं, इस टाइप से मैं कोचिंग की बात कर रहा हूं इसलिए मैं इस टाइप के जो इंटरेस्ट है वो ले रहा हूं। यहां पर मैं जो बिजनेस का नेचर ले रहा हूं या जो बिजनेस का टाइप है वो मैं मान के चलता हूं कि यहां पर जो बिजनेस है that is basically a coaching जो यूपीएससी की प्रिपरेशन कराती है या हम मान लें एसएससी की प्रिपरेशन कराती है, इस टाइप की कुछ कोचिंग्स हो सकती है ना, जो एक स्पेसिफिक एरिया में जो है वो ऑपरेट करती है। फिजिकल बिजनेस है, ये एक कोचिंग है जो एक स्पेसिफिक एरिया में ऑपरेट करती है। तो अगर इसके बिजनेस का टाइप की बात करें तो ये ज्योग्राफिकली लिमिटेड बिजनेस है, यहां पर ये मान के चल रहा हूं, बट आज के टाइम में तो ऐसा कोई भी कोचिंग नहीं है जो ज्योग्राफिकली लिमिटेड हो, क्योंकि आज के टाइम में आप देख ही रहे हो कि Digital Marketing इतना पॉपुलर हो चुकी है। यहां पर हम लोग यूट्यूब की बात करते हैं, आज के आज के टाइम में बहुत सारे लोगों के पास, मतलब इस टाइप के बिजनेसेस के पास जो है वो ऐप्स हैं, तो आज के टाइम में तो ज्योग्राफिकली लिमिटेड नहीं है। बट फिर भी अगर मैं यहां पर केस मान के चलूं कि एक ऐसा बिजनेस जो ज्योग्राफिकली ऑपरेट कर रहा है, ज्योग्राफिकली लिमिटेड है, फिजिकल लिमिटेशन है उसके पास और वो उन लोगों को टारगेट करना चाहता है जिनको जो इंटरेस्ट है वो गवर्नमेंट जॉब्स में है या वो ग्रेजुएट है, क्योंकि वही लोग इनके पोटेंशियल जो है वो स्टूडेंट है, तो वो इन लोगों को टारगेट करना चाहता है और एक पांच किलोमीटर या दस किलोमीटर के रेडियस में टारगेट करना चाहता है। क्या ये किया जा सकता है? अगर ये किया जा सकता है तो किस तरीके से किया जा सकता है? तो भाई सबसे पहले तो आपको ये मान के चलना पड़ेगा कि आपको बजट जो है वो यहां पर हैवी रखना पड़ेगा, ये चीज आपको मान के चलनी पड़ेगी। मतलब बजट में आपको फ्लेक्सिबिलिटी चाहिए यहां पर, ये नहीं है कि आप ये सोचो कि मैं लिमिटेड बजट के साथ बहुत सारी चीजें यहां पर अचीव कर सकूंगा, ऐसा बिल्कुल पॉसिबल नहीं है। आपको आपको ठीक ठाक जो है वो बजट चाहिए, तभी आप थोड़ा सा क्लीन स्वीप कर सकते हैं। वो भी क्लीन स्वीप की जो परसेंटेज है वो आप एक तरीके से हंड्रेड परसेंटेज बिल्कुल ना माने, आप ये मत मान के चले कि आप हंड्रेड परसेंट जो है वो क्लीन स्वीप कर पाएंगे, फिर भी आप ये मान के चले कि आप 70 टू 60 परसेंट लोगों तक ही रीच कर पाएंगे, या आप स्टार्टिंग में ही मान के चले। अब थोड़ा सा सिस्टम को समझने की कोशिश करते हैं। गाइस मान के चलते हैं कि जिस भी एरिया को आप टारगेट कर रहे हो, 10 किलोमीटर के एरिया को टारगेट कर रहे हो, मान के चलते हैं कि इसमें जो आपने इंटरेस्ट पिक किया है ये वाला, इस इंटरेस्ट को फॉलो करने वाले लोग हैं एक हज़ार लोग। ठीक है, मैं यहां पर केवल एक हाइपोथेटिकल नंबर ले रहा हूं, ऐसा नहीं कि एक हज़ार, हो सकता है लाखों लोग हों यहां पर इस पर्टिकुलर एरिया के अंदर, बट मैं यहां पर मान के चलता हूं कि मान के चलते हैं एक हज़ार लोग हैं जो ग्रेजुएट हैं और गवर्नमेंट जॉब्स में जो हैं वो इंटरेस्ट रखते हैं, गवर्नमेंट जॉब्स में इंटरेस्ट रखते हैं, वो लोग जो हैं एक हज़ार लोग हैं यहां पर, राइट। अब गाइज ये एक हज़ार लोग जो गवर्नमेंट जॉब में इंटरेस्ट रखते हैं, इसको फेसबुक का सिस्टम किस तरीके से आइडेंटिफाई करता है, इसको आप समझने की कोशिश करो। एक हज़ार लोग जो गवर्नमेंट जॉब्स में इंटरेस्ट रखते हैं, इनको guys Facebook different different categories के अंदर रखता होगा कि नहीं, ये बात आप मान के चलो। कैसे रखता होगा? क्योंकि ये जो एक हज़ार लोग हैं इनका फेसबुक के ऊपर अलग-अलग तरीके का इंटरैक्शन होता होगा। कुछ लोग जो है गवर्नमेंट जॉब्स के या कोचिंग्स के जो एड्स हैं उनके साथ इंटरैक्ट करते होंगे, कुछ लोग ऐसे होंगे जिन्होंने पहले से कोचिंग कर रखी होगी, कुछ लोग ऐसे होंगे जो ऐड को देख करके निकल जाते होंगे, कुछ लोग ऐसे होंगे जो ऐड को देख करके लैंडिंग पेज के ऊपर जाते हैं, वहां पर जाने के बाद वो फॉर्म फिल करते हैं, उसके बाद जो डेमो क्लास है वो लेते होंगे। तो ये सारी जो डिफरेंट डिफरेंट जो एक्टिविटीज ये एक हज़ार लोग फेसबुक के ऊपर कर रहे हैं, उनसे फेसबुक के सिस्टम को कुछ सिग्नल जाता है और वो फर्दर इन एक हज़ार लोगों को डिवाइड कर देता है। किस बेसिस पे डिवाइड करता है? वो इस बेसिस पे डिवाइड करता है कि ये एक हज़ार लोग इंटरेस्ट तो रखते हैं गवर्नमेंट जॉब्स के अंदर, ये बिल्कुल सही बात है, इंटरेस्ट रखते हैं जो गवर्नमेंट जॉब्स के अंदर, बट इनमें से बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो ट्रैफिक वाली कैटेगरी में फॉल करते हैं। ट्रैफिक वाली कैटेगरी में कैसे फॉल करते हैं? क्योंकि इन लोगों ने बहुत सारे एड्स के ऊपर क्लिक करके ना उनके जो लैंडिंग पेज है उनके ऊपर विजिट किया, तो फेसबुक ने फर्दर इनको क्लासिफाई कर दिया कि इन लोगों के चांसेस हैं, राइट, इन लोगों के चांसेस हैं कि ये लोग अगर फर्दर कोई कोचिंग वगैरह का ऐड देखेंगे तो चांसेस हैं कि उस ऐड से एंगेज होने के बाद ये उस कोचिंग के लैंडिंग पेज के ऊपर जाएं, है ना, इनके बिहेवियर के बेसिस पर कुछ परसेंटेज भी आप मान सकते हो। मान लिया कि ऐसे लोगों का जो परसेंटेज था वो यहां पर फिफ्टी परसेंट था।
उसके बाद 20% इस टाइप के लोग थे, या 20% जो 1000 लोग थे उसमें से फेसबुक ये मान के चलता है कि 20% वो लोग थे जिन जो जिनके चांसेस ज़्यादा हैं कि वो इंगेजमेंट करें, क्योंकि ये लोग पहले भी जो है वो इंगेजमेंट कर चुके हैं। किस टाइप का इंगेजमेंट? ये पोस्ट के ऊपर कमेंट कर चुके हैं, लाइक कर चुके हैं, शेयर कर चुके हैं, पोस्ट के साथ इंगेज हो चुके हैं। तो फेसबुक का सिस्टम ये समझता है कि 20% लोग ऐसे हैं जो इंगेजमेंट कर चुके हैं और फिर से इनकी प्रोबेबिलिटी है कि ये इंगेजमेंट करें या ऐसी एक्टिविटीज कर रहे हैं जिससे फेसबुक को सिग्नल जा रहा है कि इन लोगों को इंटरेस्ट तो गवर्नमेंट जॉब्स के अंदर है, ये बात क्लियर है, बट साथ ही साथ इनकी प्रोबेबिलिटी है कि ये एड्स के साथ इंगेज करें। तो जब कोई एडवर्टाइजर, क्योंकि दो साइड्स हैं, यहां पर हमारे पास ऑडियंस सेट है, ठीक है, ये ऑडियंस सेट है या ये लोग हैं, आप इस तरीके से आप समझ सकते हो, ठीक है, जिनको हमें ऐड दिखाना है। और दूसरी जो साइड है वो एडवर्टाइजर की भी तो साइड है। यहां पर मैं ये इसलिए मान के चल रहा हूं क्योंकि जब ऐड चलाने का नंबर आएगा तो आपके पास कैंपेन को ऑब्जेक्टिव सेलेक्ट करना पड़ेगा कि हमारा जो ऐड है या हमारा जो कैंपेन है उसका ऑब्जेक्टिव क्या है। उस कैंपेन का ऑब्जेक्टिव ट्रैफिक है, उस कैंपेन का ऑब्जेक्टिव कन्वर्जन है, उस कैंपेन का ऑब्जेक्टिव इंगेजमेंट है, क्या है, ठीक है। तो गाइस यहां पर फिर से समझते हैं कि 1000 लोगों को जिनको भी इंटरेस्ट था गवर्नमेंट जॉब्स के अंदर, उसमें से 50% लोग ऐसे थे जिनकी प्रोबेबिलिटी थी कि वो अगर ऐड देखें तो वो क्लिक करके जो है लैंडिंग पेज के ऊपर जाएंगे। कुछ लोगों के एंगेजमेंट करने की प्रोबेबिलिटी थी और कुछ लोगों का जो कन्वर्जन है उनको करने की प्रोबेबिलिटी थी, जिसमें आ जाता है हमारा जैसे फॉर्म फिल्स वगैरह, कि ये लोग इस टाइप से एंगेज कर रहे थे या इस टाइप से एक्टिविटीज कर रहे थे कि फेसबुक को सिग्नल जा रहा था कि ये लोग फर्दर जो है वो कन्वर्जन भी कर सकते हैं। अब गाइज यहां पर समझते हैं मेन बात, जो मुद्दे की बात है कि हम लोग तो ठहरे एडवर्टाइजर्स, और इस वीडियो को जब मैंने शुरू किया था तो मैंने आपको मुद्दा बता दिया था कि हमारा मुद्दा तो इन 1000 लोगों को क्लीन स्वीप करने का है। चलो आप बजट की बात कर भी रहे हो तो मान के चलते हैं कि बजट की कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब बताओ अब कैसे होगा ये? तो गाइज यहां पर मान के चलता हूं कि बजट की कोई बात नहीं है और मैंने एक बजट रखा, ये केवल हाइपोथेटिकल है आपको चीजें समझाने के लिए। लेट से मैंने बजट रखा 1000 का, और जब मैं कैंपेन बनाने जाऊंगा तो कैंपेन का ऑब्जेक्टिव क्या मेरे से नहीं पूछेगा, तो मैंने कैंपेन का ऑब्जेक्टिव रख लिया। मैंने कैंपेन का ऑब्जेक्टिव जो है वो ट्रैफिक रख लिया कि मेरे को ज्यादा से ज्यादा ट्रैफिक जो है वो मेरे लैंडिंग पेज के ऊपर चाहिए। This is the objective of my campaign. अगर मैं इस कैंपेन ऑब्जेक्टिव के साथ जाता हूं, मैंने 1000 बजट रखा और यहां पर इन 1000 लोगों में से केवल 50% लोग ऐसे हैं जिनकी प्रोबेबिलिटी है कि वो हमारे ऐड के ऊपर क्लिक करके जो है वो हमारे लैंडिंग पेज के ऊपर जाएं। तो इस बार फेसबुक का सिस्टम जिस तरीके से डिजाइन है, आपको पता है कि वो क्या करेगा, वो इन लोगों को हमारे जो ऐड है वो दिखाने की कोशिश करेगा, क्योंकि मैंने फेसबुक से पहले ही बोल दिया कि देखो भाई ये मेरा बजट है, ये मेरा बजट है और मैं ये चाहता हूं कि मेरे लैंडिंग पेज के ऊपर ट्रैफिक आए। तो फेसबुक किसको ऐड दिखाना चाहेगा?
मतलब फेसबुक किन लोगों को मेरा ऐड दिखाएगा, इन लोगों को, इन लोगों को या इन लोगों को, तो हाई प्रोबेबिलिटी है कि इन लोगों को हमारा ऐड दिखाएगा। अब ये 50% है, तो मान लिया इस पर्टिकुलर बजट के साथ मैं अगर इन लोगों को ऐड दिखाता भी हूं, ठीक है, ध्यान से समझना, इन लोगों को ऐड दिखाता भी हूं तो हो सकता है मैं 50% पूरा ना कैटर कर पाऊं, मैं केवल 10% ही कैटर करूं। यहां पर अगर मैं बजट को इंक्रीज करता हूं या धीरे-धीरे इंक्रीज करता जाता हूं तो मैं देखूंगा कि इस पर्टिकुलर ऑडियंस सेट में जो जिनकी प्रोबेबिलिटी थी कि वो हमारे ऐड के ऊपर इंगेज करें और हमारी वेबसाइट के ऊपर एज अ ट्रैफिक आए, उनका परसेंटेज बढ़ता जाएगा। ये 50% का 10% था, अब इस 50% का हो सकता है हम 40% कैटर कर पा रहे हैं। इस 50% का 40% की मैं बात कर रहा हूं, ठीक है, इस 50% का 40% कैटर कर जा रहे हैं और मैं बजट बढ़ाता जा रहा हूं और मैं बजट बढ़ाता जा रहा हूं। हो सकता है यहां पर ये जो 50% में जितना भी ऑडियंस आए, लेट से यहां पर ऑडियंस आएगी 500, किसके हिसाब से भाई साहब, ये वाले के हिसाब से, क्योंकि 1000 मानी थी तो उसके 50% तो 500 ही होगी ना। तो यहां पर अगर मैं मान के चलता हूं कि यहां पर जो ऑडियंस है वो 500 है, ठीक है, ये पूरी जो ऑडियंस है 500 है, तो 500 की 10% जो है 50 की ऑडियंस मैं यहां कैटर कर पा रहा हूं, ठीक है, 500 की 40% जो है वो मैं यहां कैटर कर पा रहा हूं, ठीक है, यहां पर मैं कैटर कर पा रहा हूं, ठीक है। उसी तरीके से 500 की बहुत ज्यादा मैंने बजट बढ़ा दिया, ठीक है, क्योंकि बात यही हो रही थी कि अगर हमें एक स्पेसिफिक निश को, एक स्पेसिफिक निश को, ये जो हमने निश मानी थी, इसको कंप्लीटली अगर हमें डोमिनेट करना है तो एक चीज तो हमें शुरुआत से ही मेकअप करके, माइंड मेकअप करके चलना पड़ेगा कि हमें बजट तो लगाना पड़ेगा, तो हम बजट लगाते जा रहे हैं, बजट लगाते जा रहे हैं, जिससे क्या हो रहा है, क्योंकि हमने ट्रैफिक कैंपेन ऑब्जेक्टिव सेलेक्ट किया हुआ है तो उसकी वजह से हम केवल इन्हीं लोगों को जो है वो कैटर कर पा रहे हैं। अभी भी हम इन लोगों को जो एंगेजमेंट वाले हैं या जो कन्वर्जन वाले हैं, इन लोगों को हम कैटर नहीं कर पा रहे, तो ये पोटेंशियल तो अभी भी मिसिंग है। ऐसा नहीं कि हम क्लीन स्वीप करे दे रहे हैं। तो आप अगर यहां पर बजट बढ़ाते भी जाओ, बढ़ाते भी जाओ, बढ़ाते भी जाओ, तो क्या होगा, इन 500 लोगों को आप बार बार ऐड दिखा दोगे। मान लिया आपने कहा कि सर ने बताया था तो क्लीन स्वीप करने के लिए बजट चाहिए, ज्यादा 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 बजट चाहिए, तो आपने लगा दिया यहां पर बीस हजार रुपए का बजट। भाई साहब 20,000 का बजट तो लगा दिया, लेकिन आपने कहा आपको ट्रैफिक चाहिए, और ट्रैफिक चाहिए उन लोगों से जिनको इंटरेस्ट है गवर्नमेंट जॉब्स में, तो ये वो लोग थे। अब इनको बार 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 ऐड दिखेगा तो क्या होगा, आपको पता है फ्रीक्वेंसी जो है वो इंक्रीज होगी। कई बार मैंने फ्रीक्वेंसी के ऊपर बात की क्योंकि ये इंपॉर्टेंट मुद्दा है, Facebook Ads में फ्रीक्वेंसी एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। तो यहां पर जो है आप देखोगे कि जो फ्रीक्वेंसी है वो इंक्रीज होती जाएगी, मतलब एक ऐड जो है आपका वो बार बार इन्हीं लोगों को दिखाई देगा, तो यहां पर आपकी जो फ्रीक्वेंसी है वो इंक्रीज होगी। आप अभी भी यहां नहीं पहुंच पा रहे हो, तो कहने का मतलब क्या है, सीधी सी बात आपको समझ में आने लगी होगी अगर आप रेगुलरली जो है मेरे वीडियोस को फॉलो कर रहे हैं, कि अगर आप एक स्पेसिफिक एरिया के अंदर एक पर्टिकुलर कैटेगरी को या एक पर्टिकुलर निश को या एक पर्टिकुलर टाइप ऑफ इंटरेस्ट को 60 टू 70% भी अगर आप डोमिनेट करना चाहते हैं तो केवल और केवल जो बजट है वो मुद्दा नहीं है। बजट के साथ साथ आपको देखना पड़ेगा कि आपको डिफरेंट डिफरेंट जो आपके कैंपेन ऑब्जेक्टिव्स हैं उनको भी आपको टच करना पड़ेगा। बजट तो है, इंपॉर्टेंट चीज है, लेकिन उसके साथ ये भी एक इंपॉर्टेंट चीज है। तो गाइस सिचुएशंस आती हैं प्रैक्टिकल लाइफ में, ऐसी सिचुएशंस आएंगी जब कभी भी आप अपने बिजनेस के लिए, अपने क्लाइंट के बिजनेस के लिए आप कैंपेन्स रन करेंगे। ऐसा बिल्कुल नहीं कि सिचुएशन ना आए, आएगी और ये पॉसिबल कहीं हद तक अच्छी तरीके से है अगर आपका जो लोकेशन है वो बहुत बड़ी नहीं, मतलब बहुत बड़ी अगर लोकेशन होती है तो वहां पर जो चैलेंज है वो काफी ज्यादा हो जाता है, काफी बड़ा हो जाता है। लेकिन अगर बहुत बड़ी लोकेशन नहीं है तो चैलेंज उतना बड़ा नहीं है और आप बड़ी आसानी से उस पर्टिकुलर निश के उस एरिया में 60-70% लोगों को कैटर कर सकते हो। ये पॉसिबल है। इसको क्लीन स्वीप स्ट्रैटेजी बोलते हैं, इसको डोमिनेशन स्ट्रैटेजी बोलते हैं। लेकिन प्राइमरी क्या चीज है? प्राइमरी आप ये चेक करो लोकेशन लिमिटेड हो, अगर लोकेशन लिमिटेड है ओके डोमिनेशन स्ट्रैटेजी लग सकती है। बजट की प्रॉब्लम नहीं है ओके डोमिनेशन स्ट्रैटेजी लग सकती है। दो चीजों को चेक करके मूव कर जाओ, फंसोगे कहां? यहां। अगर एक ही कैंपेन ऑब्जेक्टिव के ऊपर टिके रहे तो क्या होगा, उस कैंपेन ऑब्जेक्टिव के अराउंड जो पोटेंशियल होगा उसी को आप ऐड दिखाते रहोगे, बाकियों को नहीं दिखा पाओगे। तो थोड़ा सा हमें अपने हिसाब से भी समझना है। मतलब फेसबुक एड सिस्टम में गाइस कोई बटन नहीं है कि आपने बटन दबाया और सब कुछ जो है अपने आप हो गया। हमें खुद से Strategies बनानी पड़ेंगी, हमें खुद से Strategies टेस्ट करनी पड़ेंगी, बड़ी सारी चीजें करनी पड़ेंगी। दोस्तों आशा करता हूं वीडियो आपको वैल्यूएबल लगा होगा। वीडियो अगर वैल्यूएबल लगे तो वीडियो को शेयर जरूर करें, दूसरे लोगों तक पहुंचाएं जिनको भी Facebook Ads में प्रॉब्लम हो रही। बहुत सारे वीडियोस हैं Facebook Ads से रिलेटेड, पूरी प्लेलिस्ट है और बहुत सारे वीडियोस आते रहेंगे। एक बार मैं बेसिक कोर्स कंप्लीट कर लूंगा और उसके बाद एडवांस चीजें आएंगी और रेगुलर बेसिस पे टिप्स ट्रिक्स वगैरह आती रहेंगी। Google Ads, गूगल एनालिटिक्स की सीरीज ऑलरेडी जो है इस पर्टिकुलर चैनल के ऊपर कंप्लीट हो चुकी है। Facebook Ads और SEO चल रहा है, साथ ही साथ मैं माइक्रोसॉफ्ट एड्स के भी वीडियोस बना रहा हूं। बीच बीच में आप लोगों की डिमांड रहती है कुछ डिफरेंट टाइप के वीडियोस लाने की, तो मैं डिफरेंट टाइप के वीडियोस लाता रहता हूँ, अपने एक्सपीरियंसेस भी शेयर करता रहता हूँ। काफ़ी सपोर्ट करते हैं आप लोग, मैं अक्सर देखता हूं कि काफ़ी कमेंट्स आते हैं, काफ़ी प्यार मिलता है आप लोगों से। इसी तरह के सपोर्ट करते रहें, चैनल को सपोर्ट करते रहें, मुझे सपोर्ट करते रहें, ताकि हम मोटिवेटेड रहें और आपके लिए ऐसे रेगुलरली बेसिस पर जो कंटेंट है वो लाते रहें जिनसे आपको बेनिफिट होता रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then good bye.